Students, your lesson, lesson-5 is multiplication. Multiplication मतलब रिपीटेड एडिशन। किसी भी नंबर को जब दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई किया जाता है तो इसका मतलब है कि उस पहले नंबर को जिसको हम कहते हैं मल्टीप्लिकेंट और जिससे किया जाएगा उसको बोलेंगे मल्टीप्लायर। तो जैसे 15 मल्टीप्लाइड बाय 6, तो 15 is the multiplicand and 6 is the multiplier. तो मल्टीप्लिकेंट को हम जितने टाइम, जितना नंबर हमारा मल्टीप्लायर का है उतने टाइम्स अगर ऐड कर दें तो we get the answer. और if you know the table, अगर आपको टेबल्स याद हैं तो आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे। सपोज 15 मल्टीप्लाइड बाय 6, तो 15 को 6 टाइम्स प्लस करेंगे और 15 को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब 15 6 आर 90। Yes, this is the answer 90। ये तो बात होती है कि जब हम किसी सिंगल डिजिट से मल्टीप्लाई करते हैं, 6 is a single digit number, okay. लेकिन अगर बात होती है कि हम डबल डिजिट्स या टू डिजिट नंबर से मल्टीप्लाई करें, अगर हमारा मल्टीप्लायर टू डिजिट नंबर हो, जैसे 65 मल्टीप्लाइड बाय 12, यहाँ 12 टू डिजिट मल्टीप्लायर है, तो अब हम कैसे करेंगे? तो सिक्स, आप कॉलम बनाएंगे 65 एंड 12 का, 12 से मल्टीप्लाई करेंगे 65 को, ओके। टर्न द, हम पेज दूसरा पेज पे लेते हैं, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट सॉल्व कर देंगे। पहले 2 से करेंगे, तो आपने 2 से कर दिया, ओके। तो 2 की टेबल आप सबको मालूम है, टू फाइव ज़ार टेन, तो 0 आ जाता है, 1 हमारा कैरी हो जाता है। टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, जो 1 कैरी किया उसको 12 में प्लस करते हैं तो 13 हो जाता है। So we get 130। 130 तो 2 से मल्टीप्लाई हो गया। अब हमें 1 से भी मल्टीप्लाई करना है, तो 1 की वैल्यू की, 1 की प्लेस वैल्यू क्या आ रही है, 1 की प्लेस है टेंस की, तो उसको हम 10 करते हैं। तो 12 is equal to ten plus two. तो सबसे पहले हम 12 को ब्रेक करते हैं मल्टीप्लायर को, तो 10 प्लस 2 आ गया, तो 2 से मल्टीप्लाई किया। अब किससे करेंगे हम, 10 से करेंगे। तो 10 से मल्टीप्लाई, एज वी नो 65 को अगर 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें 650 नंबर मिलता है। अब 650 प्लस 130, ओके, या तो इस तरीके से कर दें या फिर 65 को डायरेक्ट 12 से मल्टीप्लाई कर दें। तो 65 को 12 से मल्टीप्लाई किया, 2 से किया, फिर हमने क्या किया, इसको 1 से किया, सबको प्लस कर दिया 0, ये 3 प्लस 5 8 होता है और 1 प्लस 6 7 होता है, तो we get answer 780। Okay, पहले हमको मिला 130, फिर 650, 130 प्लस 650 होता है 780। यहां हमने मल्टीप्लायर को ब्रेक किया है, 12 को ब्रेक किया है 10 प्लस 2 में, ओके। लेकिन अगर आपको 12 की टेबल आती है तो डायरेक्ट 12 से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या फिर पहले 2 से करेंगे, बाद में 1 से करेंगे और सबको प्लस कर देंगे। ये आंसर यहां गलत लिखा है, इसको आप लिखेंगे seven hundred eighty okay जब Multiplication किया जाता है किसी भी नंबर से और अगर ज़ीरो होता है, अगर किसी भी नंबर को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमेशा आपको प्रोडक्ट ज़ीरो ही मिलेगा। Nine multiplied by zero is zero, one hundred multiplied by zero zero. कोई भी नंबर हो, अगर ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो you get zero only. अगर किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं, like suppose we are multiplying forty seven by one, forty seven को वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो हमें आंसर हमेशा वही नंबर मिलता है जिससे वन को मल्टीप्लाई किया, that is forty seven into one is equal to forty seven, मतलब forty seven ones are forty seven, hundred ones are one hundred, ninety ones are ninety, ये ध्यान रखेंगे। ओके, अगर आप मल्टीप्लायर और मल्टीप्लिकेंट की पोजीशन चेंज करते हैं, जैसे nine into four, nine multiply by four, nine four are thirty six होता है। अगर फोर को इधर कर दिया जाए, नाइन को इधर कर दिया जाए, प्लेस चेंज कर दिया जाए दोनों की, तो भी कोई डिफरेंस नहीं होता, दोनों का आंसर सेम मिलता है। Nine four are thirty six and four nine are thirty six. हम आगे बढ़ते हैं, यहां तक आप सबने सीखा हुआ है क्लास फोर्थ में भी। अब थोड़ा सा हम देखते हैं, अगर थ्री डिजिट नंबर है, हमारा Multiplication जो है थ्री डिजिट का है और उसको हम वन डिजिट नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? एक एग्जाम्पल दिया हुआ है six hundred twenty two multiplied by three. यहां पहले थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं टू को, फिर थ्री से टू को, then three से सिक्स को। बहुत ईजी है। Three two are six, three two are six, three six are eighteen. You get the answer one hundred, one thousand eight hundred sixty six, one eight six six is the answer. ठीक है, अब हम बात करते हैं ten, twenty, thirty, so on to ninety. अगर ऐसे नंबर्स हैं हमारे पास जिससे हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं किसी नंबर को, तो हम क्या करेंगे? Like eight multiplied by forty, तो आप सबको फोर की टेबल याद है, eight four are thirty two होता है, थर्टी टू को आगे इस फोर्टी का जीरो लगा दीजिए, आपको बहुत लंबा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। One fifty two by two, तो इसको टू से मल्टीप्लाई कीजिए और उसके आगे जीरो लगा दीजिए। हंड्रेड या two hundred, three hundred, nine hundred ऐसा कुछ मल्टीप्लाई करना है तो हम टू जीरो लगा देंगे। Like twenty three by six hundred, तो ट्वेंटी थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई कीजिए, सिक्स थ्री जार एटीन, एट आ गया, वन कैरी हो गया। सिक्स टू जार ट्वेल्व, जो वन कैरी किया उसको प्लस किया ट्वेल्व में, तो twelve plus one thirteen, one thirty eight. अब ये दो जो जीरो हैं, टू जीरोज जो हैं इसके सिक्स हंड्रेड के, इसको हम यहाँ पुट कर देते हैं। वन थर्टी एट के आगे टू टाइम जीरो लगा दिया, तो twenty three multiply by six hundred is equals to one thousand, thirteen thousand eight hundred, जैसे वन थ्री एट जीरो जीरो। आज हम इतना ही करेंगे। इसके लिए मैं आपको एक्सरसाइज बताता हूं। अब आपको क्या करना है, ये एक्सरसाइज करनी है। Say the answer of the following, multiply the given number. Okay, ये टू ओरल में टू एंड थ्री एक्सरसाइज आपको जल्दी से जल्दी कर लेनी है। ओके।